नमस्ते दोस्तों, Divya's cook and creative style में आपका बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कढ़ी की रेसिपी। इस कढ़ी के पकौड़ों को मैंने कुछ अलग तरीके से बनाया है, आप इसे एक बार बनाकर ज़रूर देखिए। बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से मैंने ये कढ़ी और पकौड़ा बनाए हैं। आइए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने लिया है ये एक कप बेसन। इसमें मैंने ऐड किया है एक कप पानी और हम इसका एक घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। बिल्कुल भी हमारा घोल चिकना होना चाहिए, कोई गुठली नहीं होनी चाहिए। अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ डेढ़ कप दही। दही खट्टा है, कढ़ी के लिए खट्टा दही अच्छा लगता है। कंटिन्यू चलाइए इसे। यहाँ पर ऐड करती हूँ मैं हाफ़ चम, चम्मच हल्दी पाउडर और हाफ़ ही चम्मच धनिया पाउडर, हाफ़ ही चम्मच रेड चिली। अब हम इसे सही से मिलाएँगे सब मसालों को। ये देखिए हमारे मसाले अच्छे से इस घोल में मिल गए हैं। अब मैं यहाँ पर ऐड करूँगी पानी। दो कप पानी लिया है मैंने ये, तीन कप पानी। यहाँ पर मैंने टोटल अपनी कढ़ी को बनाने के लिए चार कप पानी का इस्तेमाल किया है। अब मैं लूँगी एक कुकर। कुकर मेरा गर्म हो गया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ सरसों का तेल। इसमें डाला है मैंने मेथी दाना, हींग, बारीक कटी मिर्च और अदरक। अब हम इसे चलाएँगे थोड़ा गोल्डन ब्राउन होने तक। ये हमारा मस अच्छे से भुन गए हैं मेथी दाना और हींग। अब मैं यहाँ पर अपना ये कढ़ी का घोल डाल दूँगी। देखिए इस तरह से। अभी मैंने इसमें सिर्फ नमक ऐड नहीं करा है, उसे मैं बाद में करूँगी जब तक मेरी कढ़ी थोड़ी सी गाढ़ी हो जाती है। अब मैं हम बना लेते हैं बेसन की जो कटलेट। इसके लिए मैंने लिया है एक कप बेसन। आप चाहें तो कोई भी कटोरी से नाप सकते हैं। जितना हम बेसन लेंगे उतना ही हम दुगना पानी लेंगे। मैंने एक कप बेसन लिया है तो उसके लिए मैंने लिया है ये दो कप पानी। और आप इसे एकदम घोल बनाकर तैयार करिए चिकना, जी बिल्कुल भी गुठनी नहीं होनी चाहिए घोल में। इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आप इसका घोल बनाइए। ये मेरा पूरा दो कप पानी मैंने इसमें लगा दिया। ये देखिए बैटर हमारा रेडी है। इसमें ऐड करा मैंने हल्दी और ये थोड़ा नमक। नमक आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि मुझे थोड़ा पकौड़े में भी डालना है और थोड़ा मुझे कढ़ी में भी डालना है, इसलिए मैंने यहाँ पर इतना नमक लिया है। ये हमारा रेडी है बनने के लिए।
ये मैंने कढ़ाई रखी, कढ़ाई मेरे अच्छे से गर्म हो गई है। अब हम इसमें ये घोल को डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे कंटिन्यू चलाते रहना है, बिल्कुल नहीं रुकना है, सिर्फ चलाते रहना है, नीचे नहीं लगना चाहिए। इसमें अगर आप हम इसे बीच में छोड़ देंगे तो इसमें गुठलियाँ पड़ जाएंगी, जिससे हमारी कटलेट एकदम बिल्कुल चिकनी नहीं बनेगी। आप इसे कंटिन्यू चलाते रहिए। ये देखिए इस तरह से। ये देखिए ये हमारा बनकर तैयार हो गया है। ये देखो कढ़ाई छोड़ने लगा है घोल, इसका मतलब है कि हमारा ये बनकर तैयार है। अब हमने इस इसे हम कर लेते हैं प्लेट में ट्रांसफ़र। इसके लिए मैंने एक ये प्लेट ली है, इसे मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया है, जिससे हम जो भी इस पर अपना कटलेट बनाएं तो वो हमारे आसानी से निकल आए। ऑयल लगाकर मैंने इसे चिकना कर लिया है। अब इसमें हम अपना ये घोल है इसे ट्रांसफ़र कर देंगे। इसे हम थोड़ा अच्छे से फैला देंगे जिससे ठंडा हो जाए। और अब हम इसे 20 से 25 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे जिससे ये ठंडा हो जाए और इसकी कटलेट अच्छे से बनकर तैयार हो। ये देखिए मेरी कढ़ी भी गाढ़ी हो गई है, कढ़ी भी एकदम अच्छा उबाल आ गया, कढ़ी बनकर तैयार है। अब मैं इसमें यहाँ पर ऐड करूँगी सफ़ेद नमक, काला नमक और गरम मसाला। गरम मसाला और काला नमक डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। आप ज़रूर बना कर देखिए ऐसी कढ़ी। और हमारी कढ़ी अच्छे से बनकर ये तैयार हो गई है। अब मैं इसमें तड़का लगाने के लिए मैंने एक पैन लिया है, तड़के वाला पैन। अब इसमें डालूँगी मैं एक चम्मच घी। घी में मैं ऐड करूँगी कुछ करी पत्ते की पत्तियाँ और लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच। ये कश्मीरी लाल मिर्च है, ये बस सिर्फ कलर के लिए ही है, इसमें कुछ तीखापन नहीं होता है। ये हमारा तड़का रेडी हो गया है। अब हम इसे कढ़ी में डाल देंगे। ये देखिए इससे कढ़ी हमारी देखने में और भी सुंदर। अभी हम मैंने फ्रिज में से निकाल लिया है, ये मेरा ठंडा हो गया है, अच्छे से जम गया है। इसके हम पीसेस कट कर लेते हैं। आप चाहें तो स्क्वायर या रेक्टेंगल शेप में, आपको जैसे पसंद आया वैसे पीस कट कर सकते हैं। मैंने इसके ये कुछ इस तरह से पीसेस कट कर लिए। देखिए कितनी आसानी से कट हो गए हैं पीसेस। ये देखिए इस तरह से।
अब मैं इन्हें डीप फ्राई करने के लिए करूँ, तैयार करूँगी। ये कढ़ाई में तेल अच्छे से गर्म हो गया, मैंने इसमें इन्हें एक एक करके इस तरह से डाल दिया। मीडियम फ्लेम पर आप इन्हें फ्राई कीजिए, जिससे ये अंदर तक भी अच्छे से पक जाएँ। गोल्डन ब्राउन होने तक आप इन्हें अच्छे से सेकिए। ये देखिए हमारे कटलेट तैयार हैं बेसन की। इसी तरह से मैंने भी अपनी बाकी की सभी कटलेट तैयार ये हमारी कटलेट तैयार हो गई हैं। अब हमारी कढ़ी तैयार थी, अब हम इसमें ऊपर से अपनी कटलेट को इसमें डाल देंगे इस तरह से। ये देखिए, आप इसे इस तरह से कढ़ी के पकौड़ों को ज़रूर बनाकर देखिए, आपको ये बहुत बहुत पसंद आएगी। आप जिसे भी बनाकर खिलाएँ, खिलाएँगे वो सब उंगलियाँ चाटते रह जाएँगे। ये हमारी kadhi pakoda रेडी है। अगर आपको मेरी आज एक kadhi pakoda की रेसिपी पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।